Hi everyone, welcome to SSC INSIGHT. तो first of all I would like to thank all of you heartily because हमारे चैनल अब 25 के एस्पिरेंट्स की फैमिली बन चुका है, जो मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। तो वंस अगेन आप सभी को दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। तो अब आते हैं इस वीडियो पे। बहुत सारे एस्पिरेंट को मेरे बुक लिस्ट के बारे में जानना था कि क्या-क्या बुक पढ़ के मैंने सिलेक्शन लिया है। तो देखिए, मैंने एक बुक लिस्ट के ऊपर वीडियो बनाई थी, बट वो बहुत पहले की बात है, तब मेरे चैनल पे 500 सब्सक्राइबर भी नहीं था, तो इसलिए वो वीडियो बहुत पीछे जा चुका है। न्यू एस्पिरेंट्स को वो वीडियो नहीं मिल रहा है, तो इसलिए मैं मेरी बुक लिस्ट को और भी ऑर्गेनाइज तरीके से इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों को एक इन्फॉर्मेशन दे दूं कि अनुज गर्ग सर की पॉलिटी के ऊपर एक कम्प्लीटली फ्री एमसीक्यू सीरीज आने वाला है 13 दिसंबर से।
थर्टीन दिसंबर से सेवनटीन दिसंबर ये पाँच दिन हर रोज़ रात नौ बजे ये क्लास स्टार्ट होगा अनअकैडमी ऐप पे। हालांकि ये फ्री कोर्स यूपीएससी की कैटेगरी में प्रोवाइड किया जाएगा, लेकिन हमारे एसएससी के एस्पिरेंट के लिए ये बेनिफिशियल रहेगा क्योंकि पॉलिटी से तीन चार क्वेश्चन सीजीएल में देखने को मिलता ही है। और यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो प्रीलिम्स में अराउंड फिफ्टीन परसेंट पॉलिटी क्वेश्चन मिलता है हर साल। इस कोर्स के अंदर पॉलिटी के जो इंपॉर्टेंट बुक्स है like Laxmikanth, D D Basu and NCERT, in books को समराइज करके पढ़ाया जाएगा बहुत अच्छे तरीके से, जो कि बहुत बेनिफिशियल रहेगा एस्पिरेंट्स के लिए। तो आप ज़रूर ज्वाइन करें इस फ्री सेशन को। ज्वाइन करने के लिए आपको रजिस्टर करना पड़ेगा नीचे दिए गए लिंक से, एंड रजिस्टर करने के वक्त अनुज यूपीएससी कोड को यूज़ करना कोर्स को अनलॉक करने के लिए। रजिस्ट्रेशन की फुल प्रोसेस की वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा एंड इस कोर्स से रिगार्डिंग हर इंपॉर्टेंट लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।
तो मेरे बुक लिस्ट को देखने से पहले आपको ये ध्यान में रखना पड़ेगा कि कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम को क्रैक करने के लिए आपको बहुत ज़्यादा बुक्स की ज़रूरत नहीं पड़ती है। जो सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ता है वो है पढ़ना। मतलब बुक्स लिमिटेड रखो बट पढ़ाई अनलिमिटेड होनी चाहिए। तो ये एक मंत्रा की तरह याद रखना कि लिमिटेड बुक्स अनलिमिटेड पढ़ाई। तो ये बुक लिस्ट एसएससी के हर एग्जाम्स के लिए एप्लीकेबल रहेगा, जैसे कि MTS, GD, CHSL, stenographer, CGL, CPO, selection post, ये सभी जो एसएससी का एग्जाम्स होता है सभी एग्जाम्स के लिए ये बुक्स एप्लीकेबल रहेगा। क्योंकि मैंने GD और STENOGRAPHER ये दो एग्जाम्स को छोड़ के एसएससी का और जो भी एग्जाम्स होता है सभी एग्जाम्स मैंने दिया था। अब देख लेते हैं कि ये सभी जो एग्जाम्स होता है वो कितने टीयर में होता है। जैसे कि MTS का फर्स्ट टीयर वन होता है, उसके बाद डिस्क्रिप्टिव होता है, बट ये डिस्क्रिप्टिव का पेपर सिर्फ क्वालिफाइंग इन नेचर होता है। इसके बाद एसएससी GD का टीयर वन होता है, उसके बाद फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होता है। एसएससी CHSL में टीयर वन होता है, उसके बाद डिस्क्रिप्टिव, उसके बाद डेटा एंट्री स्किल टेस्ट होता है। दैट मीन्स थ्री टीयर में इसका एग्जाम होता है।
आफ्टर दैट STENOGRAPHER का टीयर वन का एग्जाम होता है और उसके बाद स्किल टेस्ट होता है, स्टेनोग्राफी का स्किल टेस्ट होता है। यहाँ पे मेंशन कर दूं कि एसएससी STENOGRAPHER के एग्जाम में टीयर वन में मैथमेटिक्स नहीं रहता है। इसके बाद आते हैं SSC CGL, जो सबसे बड़ा एग्जाम है क्योंकि ये एग्जाम फोर्थ टीयर में होता है। टीयर वन 200 मार्क्स का, टीयर टू 400 मार्क्स का, डिस्क्रिप्टिव एग्जाम होता है 100 मार्क्स का एंड उसके बाद computer proficiency test and data entry skill test होता है जो कि है टीयर फोर। इसके बाद आते हैं एसएससी CPO। एसएससी CPO में टीयर वन होता है, उसके बाद फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होता है एंड उसके बाद टीयर टू होता है। इसका टीयर टू सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज के ऊपर होता है। एंड लास्ट में आते हैं selection post. Selection post three level wise होता है, tenth level, twelfth level and graduation and above level. ये तीनों लेवल का सिलेक्शन पोस्ट एग्जाम के लिए सिर्फ टीयर वन का ही एग्जाम होता है एंड उसके साथ साथ कुछ सिलेक्टिव पोस्ट के लिए स्किल टेस्ट रहता है। तो एसएससी का सभी एग्जाम्स का ये रहा एक ब्रीफ एक्सप्लेनेशन। इसके बाद आता है जो मेन टॉपिक्स रहता है एसएससी के एग्जाम्स में। तो एसएससी के हर एग्जाम में ये टॉपिक्स कॉमन रहता है। स्पेशली एसएससी का सभी एग्जाम्स का टीयर वन का जो सेक्शंस रहता है उसमें ये चारों मोस्टली देखा जाता है, जो कि है general intelligence and reasoning, English language and comprehension, general awareness and quantitative aptitude that is mathematics. तो ये चार सेक्शन मेनली देखा जाता है एसएससी का हर एग्जाम्स का टीयर वन का जो पेपर होता है उसमें, एक्सेप्ट STENOGRAPHER में मैथमेटिक्स नहीं होता है एंड GD में इंग्लिश के साथ हिंदी भी ऑप्शनल रहता है। इसके बाद आते हैं मेरे बुक लिस्ट पे। तो पहले डिस्कस कर लेते हैं रीजनिंग का मैंने कौन सी बुक्स पढ़ी थी। तो रीजनिंग का जो फर्स्ट बुक्स मैंने पढ़ा था रीजनिंग को अच्छे से लर्न करने के लिए एकदम कंसेप्ट वाइज बेसिक वाइज, वो था ये बुक जो कि है एस चांद पब्लिकेशन का डॉक्टर आर एस अग्रवाल का जो verbal and non verbal reasoning का जो बुक आता है। इस बुक से मैंने हर चैप्टर का जो कंसेप्ट था वो अच्छे से सीखा था एंड ये बुक से मोर और लेस कवर करने के बाद मैंने किरण का जो प्रीवियस ईयर का बुक आता है वो बुक मैंने थॉरोली कवर किया था। तो रीजनिंग के लिए मैंने सिर्फ ये दो बुक ही फॉलो किया था, सीखने के लिए आर एस अग्रवाल का ये बुक एंड उसके बाद प्रैक्टिस के लिए प्रीवियस ईयर के लिए एसएससी का ये किरण का जो बुक आता है रीजनिंग का वो मैंने किया था। यहाँ पे मैं एक बात मेंशन कर देना चाहती हूँ कि ज्यादातर देखा जाता है कि बैंकिंग में ज्यादा टफ रीजनिंग देखने को मिलता है विथ रिस्पेक्ट टू एसएससी, क्योंकि एसएससी का जो रीजनिंग आता था वो जनरल टाइप का ही आता था, बट अब थोड़ा सा चेंजेस देखने को मिलता है, थोड़ा सा जो स्टैंडर्ड है रीजनिंग का हाई हो रहा है। जैसे क्वेश्चंस देखने को मिल रहा है रिसेंट ईयर्स में, उससे यही लगता है कि रीजनिंग स्टैंडर्ड हो रहा है एंड इसलिए रीजनिंग को भी आपको अच्छे से तैयार करना चाहिए। बहुत लोगों को ऐसा लगता है कि एसएससी का रीजनिंग तो हलवा है, तो वो आप पहले की बात अगर आप बोले तो वो ठीक था, बट अभी हलवा नहीं आ रहा है, अभी आपको अच्छे से प्रिपेयर करना पड़ेगा तभी जाके आप फुल रीजनिंग अटेम्प्ट कर सकते हो। तो ये रिसेंट ईयर्स का जो रीजनिंग आ रहा है उसके रेस्पेक्ट में मेरा ये कुछ पर्सनल व्यू था जो मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है। उसके बाद आते हैं मैथ्स और क्वांट पे। तो मैथ्स के लिए पहले ही जो मैंने बुक चूज किया था वो था ये किरण का प्रीवियस ईयर का जो सॉल्व पेपर, क्योंकि इसमें क्या होता है कि हर एक चैप्टर से टॉपिक वाइज क्वेश्चन यहाँ पे मिल जाता है। अब हर एक चैप्टर से किस टाइप का क्वेश्चंस मिलता है वो यहाँ से मुझे एक आइडिया लग गया था, जैसे कि टाइम एंड वर्क से ऐसे ही क्वेश्चन आता है और ट्रिगोनोमेट्री से, मेंसुरेशन से ऐसे ही क्वेश्चन आता है। तो ये आइडिया लगना बहुत जरूरी था, इसलिए मैंने पहले ये सॉल्व पेपर कर लिया था। तो ये सॉल्व पेपर करते वक्त मुझे कुछ कुछ चैप्टर में थोड़ा सा दिक्कत हो रहा था, जैसे कि जियोमेट्री का कुछ कॉन्सेप्ट में प्रॉब्लम हो रहा था, वो जो थ्री डी जियोमेट्री आता है जो स्पेशली टीयर टू में देखा जाता है, तो उस टाइप का जियोमेट्री के लिए वो कंसेप्ट क्लियर करने के लिए मैंने स्टेट बोर्ड का जो मैथमेटिक्स का बुक था वो मैंने कवर किया था एंड उससे मेरा कंसेप्ट क्लियर हो गया था। मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आपको भी अगर कोई भी मैथ्स का कोई भी चैप्टर में कंसेप्ट का प्रॉब्लम हो रहा है, आप ठीक से समझ नहीं पा रहे हो, तो आप अपना स्टेट बोर्ड या जिस भी बोर्ड में आप पढ़े हो उस बोर्ड का बुक्स आप फॉलो कर सकते हो। एक बार वहां से अगर आप कवर कर लोगे तो आपका कंसेप्ट एकदम क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो ये सॉल्व पेपर का जो बुक है ये अपडेटेड बुक है, इसका अंदर का जो पेज है वो भी मैंने यहाँ पे दिया है, क्योंकि अंदर का जो पेज है उसमें नंबर ऑफ क्वेश्चंस ज्यादा दिखाया गया है एंड एक्चुअली यही नंबर ऑफ क्वेश्चंस अवेलेबल है बुक्स के इंडेक्स में, तो इसलिए ये भी मैंने यहाँ पे दिखा दिया कि एक्चुअली कितने number of questions updated version में मिल रहा है, ठीक है। तो किरण का इस बुक के साथ साथ मैंने राकेश यादव सर का अरिथमेटिक फॉर एसएससी ये बुक कंप्लीट किया था एंड ये बुक मेरे लिए बहुत ही हेल्पफुल रहा है, क्योंकि ऐसे बहुत सारे कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चंस देखने को मिलता है अरिथमेटिक से, specially time and work and time and distance ये सब चैप्टर्स से, ठीक है। तो इसलिए मैंने ये बुक किया था। एंड उसके बाद जो थर्ड बुक है जो मैंने किया था वो स्पेशली मैंने टीयर टू के लिए किया था, टीयर वन में नहीं किया था। टीयर टू की जब तैयारी कर रही थी मैं तभी ये किया था, क्योंकि टीयर टू में एडवांस मैथ्स का वेटेज ज्यादा रहता है। तो राकेश यादव सर का एडवांस मैथ्स का जो बुक है वो मैंने टीयर टू के लिए स्पेशली किया था, क्योंकि इसमें number system, mensuration, trigonometry, geometry का सभी बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है इस बुक में। तो मैथ्स के लिए मैंने ये तीनों बुक फॉलो किया था। इसके बाद आते हैं इंग्लिश पे। तो इंग्लिश के लिए भी मैंने दो बुक ही फॉलो किया था। फर्स्ट है आर्यन पब्लिकेशन का एसपी बख्शी। इस बुक से मैंने एकदम बेसिक्स, जो ग्रामर का जो रूल्स होता है वो बेसिक्स एकदम क्लियर कर लिया था। बट क्या होता है कि सिर्फ ग्रामर का रूल पढ़ने से समझ नहीं आता है कि उसका एप्लीकेशन कैसे करें, जो हालांकि वहां पे दिखाया जाता है एग्जाम्पल्स में। पहले क्या करना चाहिए, एक बार पढ़ लेना चाहिए कि क्या क्या ग्रामर रूल्स होता है एंड उसके बाद प्रैक्टिस करते वक्त वो समझ में आता है कि हाँ ये रूल्स ऐसे अप्लाई होता है। तो पहले मैंने एस पी बख्शी का ये बुक थॉरोली एक बार देख लिया था, जो भी नाउन प्रोनाउन आर्टिकल का जो भी चैप्टर्स है इसमें थॉरोली एक बार देख लिया था एंड इसके अंदर का Idioms and phrases one और सब्स्टिट्यूशंस भी मैंने पढ़ लिया था। एंड उसके बाद मैंने जाके ये किरण का जो बुक आता है सॉल्व पेपर का, वो बुक मैंने खत्म किया था। ये बुक मैंने टू या थ्री टाइम्स कवर किया है, मल्टीपल टाइम्स ये बुक मैंने रिवाइज किया है, क्योंकि जो भी वोकैब्स है वो बार बार पढ़ना बहुत ही जरूरी होता है। तो इसलिए ये बुक्स मैंने मल्टीपल टाइम्स खत्म भी किया था। एंड इस बुक से सभी जो idioms and phrases, one और सब्स्टिट्यूशन, सिनोनिम, एंटोनिम, ये सभी खत्म हो जाने के बाद मैंने एसपी बख्शी का जो भी सिनोनिम एंटोनिम बचा था वो भी मैंने एक बार देख लिया था। तो टीयर टू के लिए मैंने इंग्लिश का अलग से और कोई भी बुक नहीं पढ़ी थी। इससे अगर कुछ ऐड करना है वो है न्यूज़पेपर। न्यूज़पेपर के ऊपर मैंने एक वीडियो ऑलरेडी दिया है कि टीयर टू के एग्जाम के लिए न्यूज़पेपर पढ़ना कितना जरूरी होता है, क्योंकि टीयर टू में जो सबसे ज्यादा देखने को मिलता है वो है reading comprehension, cloze test and parajumbles. ये तीनों जो टॉपिक्स रहता है इंग्लिश कंप्रीहेंशन में, इन तीनों टॉपिक्स के लिए आपका रीडिंग हैबिट बहुत अच्छा होना जरूरी है। तो इसलिए रीडिंग हैबिट को अच्छा करने के लिए न्यूज़पेपर सबसे क्रूशियल रोल प्ले करता है। तो इसलिए मैंने आ, कुछ दिन पहले एक वीडियो बनाई थी, आपको आई बटन में मिल जाएगा कि न्यूज़पेपर आपको कैसे पढ़ना चाहिए, उसके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाया था। तो टीयर टू में अगर ये दोनों बुक से मैंने कुछ ऐड किया था वो यही था कि न्यूज़पेपर मैं डेली न्यूज़पेपर पढ़ती थी। एंड जो reading comprehension and cloze test होता है वो मैं ज़्यादातर ऑनलाइन प्रैक्टिस करना प्रेफर करती थी। एंड ऑनलाइन के लिए मैं टेक्स्ट बुक, ग्रेड अप, ये सब प्लेटफॉर्म यूज करती थी। तो ये रहा मेरा इंग्लिश का बुक्स। एंड इसके बाद आता है जो सबसे डिफिकल्ट पोर्शन रहता है हमारे सिलेबस में, वो है general awareness, that is GK GS. तो जीके जीएस के लिए मैं क्या पढ़ी थी? जीके जीएस के लिए जो सभी लोग पहले पढ़ने की कोशिश करते हैं जो कि है लूसेंट। लूसेंट का जनरल नॉलेज का बुक मैंने एकदम जोर शोर से, एकदम जोश के साथ पढ़ना शुरू किया था। एंड uh, कुछ दिन मैंने पढ़ी भी थी, बट लूसेंट का एक ही पेज पढ़ने में मुझे बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा था, क्योंकि उस एक ही पेज में बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन रहता है। वो पढ़ते पढ़ते मैं थोड़ा सा मुझे बोरिंग लगने लगा बुक्स एंड सिलेबस भी कवर करने में मुझे लग रहा था कि बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, क्योंकि मेरे पास बहुत ज़्यादा टाइम नहीं था तब, uh, मुझे जल्दी जल्दी सिलेबस कंप्लीट करना था। तो इसलिए मैंने कुछ दिन लूसेंट पढ़ने के बाद मेरा पूरा प्रिपरेशन टाइम में मैंने एक ही कोर्स लिया था। एक टेक्स्ट बुक का जीके जीएस के ऊपर फाउंडेशन कोर्स था, वो कोर्स मैंने लिया था एंड उस कोर्स से मैंने हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी ये तीनों सब्जेक्ट कवर किया था। तो इसलिए मैं यहाँ पे और एक बात मेंशन करना चाहती हूँ कि बहुत लोग मुझसे पूछते हैं जीके जीएस को कैसे हैंडल करना चाहिए, तो उनको मैं ये सजेस्ट करती हूँ कि आप पहले लूसेंट से पढ़ना ट्राई करो, बट अगर आपको अच्छा नहीं लग रहा है तो आप क्या करना कि वही टॉपिक आप ऑनलाइन यूट्यूब से या किसी भी ऐप से आप एक बार देख लो। ऑडियो विजुअल तरीके से अगर आप कोई भी चीज़ देखते हो ना तो वो आपके ब्रेन में ज़्यादा इंपैक्ट पड़ता है ना, आपको वो अच्छा भी लगने लगता है। तो इसलिए अगर कोई भी चीज़, कोई भी टॉपिक आपको बोरिंग लग रहा है तो वो आप एक बार यूट्यूब से पढ़ सकते हो, बहुत सारे अच्छे चैनल्स है, वहां से आप एक बार देख लोगे तो वो उसके बाद वो पढ़ना आपके लिए ईजी हो जाता है, ठीक है। तो ये मैंने किया था। उसके बाद जो थॉरोली मैंने कवर किया था वो ये जनरल अवेयरनेस का जो बुक आता है किरण पब्लिकेशन का, किरण पब्लिकेशन का ये सॉल्व पेपर मैंने मल्टीपल टाइम्स कवर किया है, क्योंकि इसका जो एनालिसिस है बहुत अच्छे से यहाँ पे एनालिसिस किया गया है। वो एनालिसिस मैं थॉरली पढ़ती हूँ एंड मैं आपको भी सजेस्ट करती हूँ कि कोई भी सिर्फ जनरल अवेयरनेस नहीं, कोई भी सब्जेक्ट जब पढ़ रहे हो सिर्फ उसका आंसर देखना ये सही नहीं होता है, उसका एनालिसिस अगर आप अच्छे से देखोगे तो पूरा नॉलेज का डेप्थ आपको एक बारी में ही मिल जाएगा। तो एसएससी का जितना भी एग्जाम्स होता है सभी एग्जाम्स का टीयर वन के लिए ये बुक्स एप्लीकेबल है। सीजीएल एंड CPO ये दोनों एग्जाम्स का ही टीयर टू होता है। That means CPO का टीयर टू में इंग्लिश होता है एंड सीजीएल का टीयर टू में इंग्लिश एंड मैथ्स होता है। एंड उसके लिए अलग से मैंने क्या पढ़ी थी वो भी मैंने आपको डिटेल में बता दिया है। तो इसके बाद आते हैं डिस्क्रिप्टिव एग्जाम पे। आपके MTS में डिस्क्रिप्टिव एग्जाम होता है बट वो क्वालिफाइंग इन नेचर होता है। सीजीएल में भी टीयर थ्री डिस्क्रिप्टिव होता है, CHSL में टीयर टू डिस्क्रिप्टिव होता है, ठीक है। तो ये जो डिस्क्रिप्टिव एग्जाम्स है, ये डिस्क्रिप्टिव एग्जाम्स के लिए मैंने क्या पढ़ी थी, तो ये डिस्क्रिप्टिव एग्जाम्स के लिए भी मैंने दोनों ही बुक पढ़ी थी। एक है एस सी गुप्ता का ये लेटर राइटिंग का जो बुक आता है ये मैंने पढ़ी थी एंड उसके साथ साथ मैंने 151 एस एस का जो बुक आता है ये ये दो बुक ही मैंने फॉलो किया था। एंड उसके साथ साथ जैसे कि टीयर टू के लिए भी मैंने बोला है आपको न्यूज़पेपर फॉलो करने के लिए, वैसे यहाँ पे भी सेम ही है। लिखने के लिए, इंग्लिश अच्छे से लिखने के लिए आपका रीडिंग हैबिट, आपका अंडरस्टैंडिंग, इंग्लिश को जो अंडरस्टैंड करने का जो क्षमता, वो सभी अच्छे तरीके से डेवलप्ड होना चाहिए एंड उसके लिए न्यूज़पेपर बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। एंड इसके साथ साथ और एक बात की डिस्क्रिप्टिव के लिए आपको बहुत ज़्यादा नॉलेज की ज़रूरत पड़ता है, क्योंकि MTS को अगर छोड़ दें, क्योंकि MTS में जनरल टॉपिक से आता है बट सीजीएल CHSL में अचानक से ऐसे टॉपिक आ जाता है जिसको हमें अंदाजा भी नहीं होता है, ऐसा कुछ टॉपिक्स भी वो लोग अक्सर दे देते हैं। तो इसलिए एक वास्ट नॉलेज की जरूरत होता है। इसलिए न्यूज़पेपर पढ़ने के साथ साथ बहुत सारे ऑनलाइन सोर्सेस मैंने फॉलो किया था। ऑनलाइन सोर्सेस मतलब कोई भी ऐसे कोई भी टॉपिक उठा के उसको मैंने ऑनलाइन सर्च करती थी एंड उसके ऊपर जो भी आर्टिकल्स रहता था, various newspaper article, various blogs जो भी होता है उसके ऊपर सभी मैं पढ़ती थी, क्योंकि जितना पढ़ोगे उतना आपको पूरा याद तो नहीं रहेगा बट उससे आपको इनफ नॉलेज गेन होता है। अगर आप कंटिन्यूअसली पढ़ते रहोगे तो उससे आपको बहुत ज्यादा नॉलेज गेन होता है। तो अगर आप लोग चाहते हो कि मैंने डिस्क्रिप्टिव कैसे तैयार किया था तो उसके ऊपर भी वीडियो मैं दे सकती हूँ। अगर आप लोगों को ज़रूरत है तो आप कमेंट करके वो मुझे बता सकते हो। तो इसके बाद आते हैं last CPT DST for CGL and CHSL के लिए सिर्फ डीईएसटी। तो टाइपिंग मैंने घर पे ही सीखा था एंड मैंने कैसे सीखा था उसके ऊपर मैंने डिटेल वीडियो बनाया है बंगाली में, तो वो वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एकदम जैसे मैंने टाइपिंग सीखा था एकदम वैसे ही वो वीडियोस में एक्सप्लेन किया गया है। वो वीडियो का प्लेलिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा कि टाइपिंग आपको कैसे सीखना चाहिए, स्टेप बाय स्टेप वहां पे एक्सप्लेन किया गया है। एंड कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट के लिए मैंने प्रीवियस ईयर का जो क्वेश्चंस था वो फॉलो किया था, उसे देख देख के ही मैंने प्रैक्टिस करती थी, क्योंकि कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट में जो एक्सेल एंड पावर पॉइंट से जो देते हैं वो जनरल होता है, बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट कुछ नहीं होता है, बट उसका जो फॉर्मेट है, जो पैटर्न वो लोग देते हैं, वो अच्छे तरीके से फॉलो करना इम्पॉर्टेंट होता है, क्योंकि एकदम जैसे दिया जाता है एकदम बिल्कुल वैसे ही वो एक्सेल शीट और पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन तैयार करना होता है, नहीं तो नंबर डिडक्ट होता है। तो वो मैंने बहुत अच्छे से तैयार किया था प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन है उसको देख देख के। तो जैसे कि मैंने आपको शुरू में ही कहा कि ज़्यादा बुक आपको नहीं खरीदना चाहिए, लिमिटेड बुक खरीदो एंड उससे अच्छे से पढ़ो। अच्छे से पढ़ना बहुत ज़रूरी होता है, एक ही बुक को बार बार पढ़ना भी बहुत ज़रूरी होता है, तभी आपको एक बुक का जो पूरा नॉलेज है वो गेन होता है। ज़्यादा से ज़्यादा बुक खरीद लिया है उसके बाद कोई भी बुक ठीक से कंप्लीट नहीं अगर कर पाए तो वो कोई भी फ़ायदा नहीं होता है, उल्टा आपका पैसा बर्बाद होता है। तो इसलिए पहले ज़्यादा बुक नहीं खरीदना है, एक एक करके बुक खरीदो, वो पहले कंप्लीट कर लो एंड उसके बाद एज पर योर रिक्वायरमेंट अगर आप चाहते हो तो आप दूसरा बुक खरीद सकते हो। बट मैं हमेशा प्रेफर करती हूँ कि आप लिमिटेड बुक पढ़ो, बट वो मल्टीपल टाइप में पढ़ो। दस बुक आपको नहीं खरीदना है, बल्कि एक बुक को आपको दस बार रिवाइज करना चाहिए, वही सबसे सही रहता है। तो आई होप कि आपका प्रिपरेशन शुरू करने में और आपका प्रिपरेशन कंटिन्यू करने में ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। That's all, thank you.